Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number sixteen natural resources. आज हम इसका लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता था कि फर्स्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि कौन कौन से टाइप के natural Resources होते हैं और उसमें बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस की थी एंड उसमें आयरन के कुछ रिसोर्सेज वगैरह हमने डिस्कस किया था। तो उसका एक पार्ट हमारा बचा हुआ था, उसको भी हम लोग को डिस्कस करना है आज के इस लेक्चर में। तो सबसे पहले हम लोग वही सबसे पहले टॉपिक पढ़ेंगे, that is some important minerals and ore. ठीक है ना, हमारा टॉपिक पहला है some important minerals and ores. ठीक है ना, कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे मिनरल्स होते हैं एंड ओर्स होते हैं, उसके बारे में हम लोग को सबसे पहले चर्चा करना है। ठीक है, तो अगर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स एंड ओर्स की, जो सबसे पहले हमें पढ़ना है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, वो है आयरन ओर, आयरन का ओर। ठीक है, तो we know that दोस्तों कि जो लोखंड होता है, यानी कि आयरन जिसको हम लोग बोलते हैं, वो हमें कहीं ना कहीं जमीन के अंदर से मिलता है। यानी कि जब हम लोग माइनिंग करते हैं, खुदाई करते हैं, खनन करते हैं, तब जाके हम लोग को वो चीज मिलता है। तो आयरन जो होता है वो हमेशा क्या होता है, इंप्योर फॉर्म में प्रेजेंट होता है। यानी कि जो भी आयरन आयरन जो होता है ना, आयरन अगर वो इंप्योर फॉर्म में प्रेजेंट है, ठीक है ना, किसके फॉर्म में, इंप्योर फॉर्म में प्रेजेंट है, तो उस चीज को ही हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, आयरन ओर। क्योंकि देखो यहाँ पे डिफरेंस एक चीज का क्रिएट हो रहा है कि अगर सिर्फ आयरन रहेगा तो हम लोग आयरन बोलेंगे, लेकिन कभी भी आपको माइनिंग करने के टाइम प्योर आयरन नहीं मिलेगा, वो हमेशा उसके गंदगी के साथ मिलेगा, यानी कि कुछ ना कुछ ऐसे दूसरे मटेरियल, कुछ ना कुछ दूसरे ऐसे चीज उसके साथ चिपके हुए रहेंगे, तो उस चीज को हम लोग बोलते हैं आयरन ओर। ठीक है दोस्तों, एंड अगर मैं बात करूं इसका इस्तेमाल कहां पे होता है आयरन की, अगर मैं बात करूं, चलो आयरन ओर से हम लोग आयरन को प्यूरिफाई करके एक्सट्रैक्ट करके निकाल सकते हैं, लेकिन आयरन ओर जो होता है, या फिर मैं आयरन की बात करूं, कहां कहां इस्तेमाल होता है सबको पता है दोस्तों। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, मशीन्स हो गई, ठीक है ना, बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे मशीन्स हो गई, रेलवेज हो गए आपके रेलवेज, ठीक है ना, फिर आपके ट्रैक जो होते हैं, पटरी जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, जिसके ऊपर रेलगाड़ी चलती है, वो सभी चीज किससे बनती है, आयरन से बनती है। और ये कहां से आता है, आयरन ओर से आता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। एंड जनरली अगर बात किया जाए तो आयरन ओर जो होते हैं ना, वो चार मेन टाइप के ओर होते हैं, चार मेन टाइप के आयरन ओर प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से होते हैं इसके ऊपर भी नजर डालेंगे तो आयरन ओर चार टाइप के होते हैं। सबसे पहला जो most important type of iron iron ore है वो है मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट हो गया। उसके बाद अगर मैं बात करूं मैग्नेटाइट के बाद होता है हेमेटाइट, और इसके बारे में ज्यादा एक्सप्लेनेशन आपके सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है, क्योंकि आप अभी सेवन्थ में हो, एकदम बेसिक चीज है, जानकारी के लिए पढ़ते हो। उसके डिटेल में रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो होता है वो हायर स्टैंडर्ड में होता है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे तो ये मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, ये एग्जैक्टली क्या होते हैं ये आपको समझ में आएगा। बस फिलहाल के लिए आपको याद रखना है कि आयरन और चार टाइप के होते हैं, चार मेन टाइप के आयरन और होते हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट हो गया। अगला जो है वो है लिमोटाइट एंड साइडराइट। ठीक है, लिमोटाइट एंड चौथा जो है वो है साइडराइट। तो ये आपको फिलहाल के तौर पे याद रखना है, ये चार टाइप के आयरन ओर प्रेजेंट रहते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि सबसे पहला जो टॉपिक था हमारा आयरन ओर, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ जो कि हमारा सेकंड टाइप ऑफ मिनरल या फिर ओर की जो है मैंगनीज। तो आपको पता होगा दोस्तों मैंगनीज भी एक तरीके से मेटल होता है, लेकिन ये हमें कहां मिलता है, जमीन के अंदर से माइनिंग करने के टाइम एक तरीके से मिलता है। इसके लिए इसको ओर के कैटेगरी में रखा हुआ है, मिनरल्स या फिर ओर्स के कैटेगरी में रखा हुआ है। तो मैंगनीज की अगर बात करूं, ये हमेशा ना प्योर मैंगनीज के फॉर्म में हमें नहीं मिलता है। जमीन के अंदर जब आप खुदाई करोगे तो हमेशा प्योर नहीं मिलेगा, ये हमेशा किसी ना किसी कंपाउंड के रूप में मिलेगा। तो मैंगनीज जो होता है या तो किसी के साथ कार्बोनेट के फॉर्म में मिलेगा, अब कार्बोनेट के फॉर्म में मिलेगा यानी कि क्या हो जाएगा, मैंगनीज कार्बोनेट, तो मैंगनीज कार्बोनेट के फॉर्म में मिलेगा, या फिर सिलिकेट के फॉर्म में मिलेगा यानी कि मैंगनीज सिलिकेट के फॉर्म में मिलेगा। और अगर मैं बात करूं दोस्तों इसके अलावा मैंगनीज ऑक्साइड के फॉर्म में भी मिल सकता है। तो ये तीन चीज के अलावा भी ऐसे बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं जिसके साथ मिलता है, लेकिन ये तीन मेन होते हैं जो सबसे ज्यादा देखा गया है। और उसके अलावा अगर मैं बात करूं दोस्तों इसका इस्तेमाल कहां होता है, it is use in the manufacturing और प्रिपरेशन ऑफ मेडिसिन, ठीक है ना, दवाइयां बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, मेडिसिन बनाने में, ठीक है। बहुत सारे ऐसे मेडिसिन होते हैं जो मैंगनीज का यूज करके इस्तेमाल करते हैं। और साथ में इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो होते हैं, यानी कि बिजली से चलने वाले उपकरण जो होते हैं ना, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बहुत सारे हो सकते हैं, इसमें भी कहीं ना कहीं मैंगनीज का जो है दोस्तों इस्तेमाल होता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आयरन और और ये मैंगनीज, ये दो चीज फिलहाल में आपको समझ में आ गया होगा। और भी ऐसे ही दो तीन चीजें और हैं, इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, लेकिन सबसे पहले इसको हम लोग रफ कर लेते हैं सो that हम लोग आगे का भी आपको बता सके। ओके, तो ध्यान से देखो, ये हो गया हमारा सबसे पहला, ठीक है, ओके। अब बात करेंगे तीसरा, देखते हैं कौन सा टाइप का आयरन और हमारे पास प्रेजेंट है, तो उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, हर एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ओके, थर्ड वन हेडिंग डाल देते हैं, तीसरा कौन सा टाइप का आयरन और हम लोग को पढ़ना है, सॉरी मिनरल ओर्स हम लोग को पढ़ना है यहाँ पे, थर्ड टाइप का, वो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। तो तीसरा जो कैटेगरी है दोस्तों वो है बॉक्साइट। अब ये भी बहुत फेमस चीज है, ये आपने नाम सुना होगा बहुत पहले भी, बॉक्साइट। तो बॉक्साइट एग्जैक्टली क्या होता है, it is a form of ore. ये भी क्या होता है, एक ओर होता है, लेकिन किस चीज का ओर होता है, ये होता है दोस्तों एल्यूमिनियम का ओर, यानी ओर ऑफ एल्यूमिनियम। यानी कि ये बॉक्साइट को अगर हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं ना तो हम लोग को क्या मिलेगा, एल्यूमिनियम, मीनियम स्पेलिंग, हाँ एल्यूमिनियम, ठीक है। तो हम लोग को क्या मिलेगा, एल्यूमिनियम मिले, मिलेगा। और नॉर्मली अगर बात करें इस ओर के अंदर, यानी बॉक्साइट जो है ना, वो ओर के अंदर एल्यूमिनियम कितना होता है, लगभग पचपन परसेंट एल्यूमिनियम जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। एंड साथ ही में अभी एल्यूमिनियम यहां से तो बॉक्साइट जमीन खोदे हुए आप माइनिंग करोगे तो बॉक्साइट मिलेगा, यानी कि मिलेगा आपको A L two O three, इसको बोलते हैं हम लोग बॉक्साइट। फिर उसमें से हम लोग एक्सट्रैक्शन करके एल्यूमिनियम को निकाल लेंगे, जिसमें से पचपन परसेंट एल्यूमिनियम मिल जाएगा। लेकिन ये एल्यूमिनियम का यूज क्या है, बहुत सारे यूज है, जैसे कि वायर्स जो आपके बड़े बड़े होते हैं, आपने देखा हो ना बिजली के खंभे में जो वायर्स होते हैं वो एल्यूमिनियम के वायर से ही बनते हैं।
बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं, ठीक है ना, बहुत सारे बिजली के उपकरण होते हैं जिसमें आपके आ, एक तरीके से एल्यूमिनियम का जो है इस्तेमाल होता है। तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हो गया एंड साथ ही में व्हीकल्स वगैरह आप देखोगे, एरोप्लेन्स हो गया, व्हीकल्स हो गए, ये सभी सभी किससे बनते हैं दोस्तों? आपके एल्यूमिनियम से ही बनते हैं, क्योंकि वो हल्का होता है ना वजन में, एल्यूमिनियम आयरन के कंपैरिजन में हल्का होता है, ठीक है। तो इसीलिए जो आपके एरोप्लेन होते हैं, रॉकेट्स होते हैं, इवन व्हीकल्स जो होते हैं ना आपकी ऑटोमोबाइल कार वगैरह, ये सभी चीज़ के जो बाहर के जो कवच होते हैं ना, हर एक चीज़ किससे बनता है? ऑक्साइड यानी कि एल्यूमिनियम से बनता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चौथा अगर बात करें, फोर्थ टाइप का हमारा जो ओर है वो है दोस्तों कॉपर। अब कॉपर का तो नाम सभी ने सुना होगा दोस्तों, कॉपर को हिंदी में तांबा भी बोलते हैं। तो ये हर एक के घर में प्रेजेंट भी होगा, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, कॉपर जो होता है ना दोस्तों, ये हमेशा ना इंप्योर फॉर्म में ही पाया जाता है, कभी भी आपको प्योर कॉपर नहीं मिलेगा, हमेशा आपको इंप्योर फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। जमीन के अंदर से जब खुदाई करोगे तो कॉपर हमेशा इंप्योर फॉर्म में मिलेगा एंड वो किसके साथ मिलेगा? ज्यादातर वो इंप्योर फॉर्म में मिलता है आयरन के मिक्सचर के साथ एंड साथ ही में कुछ अदर मेटल्स होते हैं या फिर मिनरल्स होते हैं ना, इसके साथ मिला जुला के प्रेजेंट होता है। कभी भी अकेला आपको जो कॉपर है वो देखने नहीं मिलेगा। अब इसके यूज की अगर मैं बात करें, एक चीज हम लोग को पता है कि जो कॉपर है ना, it is a very high conductor of electricity, good conductor बोल लो, हाई कंडक्टर बोल लो, ये इलेक्ट्रिसिटी और हीट का ना बहुत ही अच्छा कंडक्टर माना जाता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट का। इसीलिए इसका इस्तेमाल वायर्स बनाने में होता है। आपने देखा होगा जितने भी वायर्स हमारे अप्लायंसेस में लगे होते हैं ना, जो भी स्विच बोर्ड्स आपके घर में वायरिंग्स जो होती है ना, वो कॉपर वायर की होती है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रिसिटी को पास करता है अपने अंदर से। और साथ में जो बर्तन होते हैं ना, बहुत सारे बर्तन जो है ना वो इससे बनाते हैं ताकि इसमें से हीट भी जो है पास हो सके। तो ऐसे बहुत सारी चीजें देखने मिलेंगी। एंड साथ ही में बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जैसे कि रेडियो हो गया, टेलीविजन हो गए, ऐसे बहुत सारे अप्लायंसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है और बर्तन वगैरह में भी बनाया जाता है। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा fourth type. And last but not the least, पांचवा टाइप का हमारा जो और है जो हमें पढ़ना है वो है दोस्तों माइका, ठीक है। तो अब माइका का स्पेलिंग क्या है देख लो यहाँ पे ध्यान से, mica M I C A mica होता है। तो ये एक ऐसा चीज है जो कि बैड कंडक्टर होता है, किसका? इलेक्ट्रिसिटी का या फिर हीट का आप बोल सकते हो। तो mica is a very bad conductor of electricity, ठीक है, ये आपको याद रखना। अब इसका इस्तेमाल कहाँ होता है ये भी जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बैड कंडक्टर है किसका? इलेक्ट्रिसिटी का। चलो ठीक है, ये एक चीज समझ में आ गया कि चलो बैड कंडक्टर है, लेकिन इसके अलावा और क्या चीज है, माइका की क्या खासियत है और कहाँ यूज होता है। तो माइका की अगर मैं बात करूं कि इस ये जो है ना माइका, ये आयुर्वेदिक मेडिसिन जो बनते हैं, ठीक है ना, आयुर्वेदिक मेडिसिन जो बनते हैं ना, इसका इस्तेमाल ना इसमें मिक्सचर के तौर पे किया जाता है आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाने में। फिर जो डाइज होते हैं ना, डाई, ठीक है ना, कपड़े पे डाई होते हैं, आपको पता होगा, कपड़े पे जो कलर आता है ना वो डाई करके आता है, आपको पता होगा ये चीज। तो डाई बनाने के लिए भी ये जो माइका जो है इसका इस्तेमाल होता है। साथ ही में ये बैड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का, इसीलिए बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, जहां पे इलेक्ट्रिसिटी की यहाँ पे जरूरत नहीं होती, यानी कि सप्लाई नहीं होना चाहिए, तो वहां पे इलेक्ट्रिकल मशीन्स में और इक्विपमेंट्स में इसका इस्तेमाल होता है माइका का। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये जितने चीजें हमने पढ़े हैं यहाँ पे पांच के पांच टाइप के मिनरल्स एंड ओर्स, ये आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल इसको फंडा था याद रखने का एंड बहुत ही छोटी छोटी चीजें हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये पांचों चीज याद हो गया होगा और इसको आप अच्छे से लर्न भी कर लोगे, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक। आज एक और टॉपिक पढ़ना है जो कि आखिरी टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, तो उसको भी कंप्लीट करा के आपको आज का लेक्चर की हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखो, हर एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। ओके, तो चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है दोस्तों फ्यूल। अब ये फ्यूल का मतलब होता क्या है, ठीक है ना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आप सभी ने फ्यूल ये वर्ड सुना होगा, ठीक है। तो फ्यूल एक ऐसा चीज होता है दोस्तों, या फिर एक ऐसा लिक्विड समझ लो या फिर कुछ भी समझ लो, फ्यूल एक ऐसा प्रोडक्ट है, बेस्ट तरीका इसको याद रखने का, एक ऐसा प्रोडक्ट है जो अगर खुद जलेगा ना, ठीक है ना, फ्यूल जब खुद जलता है, बर्न होता है ना, तो बर्न होके हमें क्या देता है दोस्तों, एनर्जी। हमें क्या देता है, ताकत देता है, एनर्जी देता है। वो एनर्जी अलग अलग सोर्स से होती है, केमिकल एनर्जी होती है, लाइट एनर्जी होती है, हीट एनर्जी होती है, अलग अलग टाइप की एनर्जी होती है। जैसे कि फ्यूल की एग्जांपल बताए तो हमें पता क्या है फ्यूल क्या होता है, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सब फ्यूल होता है। पेट्रोल जलता है तो हमें हमारी गाड़ियां चलती है, अंदर से हीट प्रोड्यूस होता है तो वो गाड़ियां चलती है, ठीक है ना। केरोसिन एक पहले के जमाने में रॉकेल यूज करता था, केरोसिन यूज होता था खाना बनाने के लिए, तो उसका इस्तेमाल होता था। लेकिन एग्जैक्टली ये फ्यूल का सबसे बेसिक जो चीज है ना वो है कोल। सबसे इनिशियल दिनों में, यानी कि पहले के जमाने में सबसे ज्यादा जो यूज होने वाला, जो एक तरीके से आप बोल सकते हो प्रोडक्ट जो था, ठीक है ना, फ्यूल जो था वो कोयला था, कोल था। तो कोयला आता कहां से या फिर आया कहां से, ये सवाल सबसे पहले जानना जरूरी है। देखो होता क्या है, जैसे मैंने आपको बहुत बार एक स्टोरी बताया है कि हमारा जो अर्थ था ना, उस पर एक टाइम पे बहुत बड़े बड़े जानवर और पेड़ पौधे तो हुआ करते थे। बहुत बड़े बड़े जानवर यानी कि आपके डायनासोर्स हो गए, इवन बहुत सारे अलग अलग प्रजाति के जानवर हुआ करते थे और पेड़ पौधे हुआ करते थे। तो हुआ ये दोस्तों कि जैसे ही जो एस्ट्रॉइड आके गिरा, ठीक है ना, हमारे अर्थ के ऊपर, और हमारा अर्थ पूरा पूरा ऑलमोस्ट खत्म हो गया, जिसके ऊपर मतलब पूरा हीट जनरेट हो गया एंड पूरा प्रलय जैसा आ गया था। जितने भी जानवर थे सब जमीन के अंदर दफन हो गए, कोई जल गया, कोई दफन हो गया। तो धीरे धीरे डे बाय डे बीतने के बाद जो भी लकड़ी वाली चीज थी, यानी कि जो पेड़ पौधे थे, वो क्या हो गए, जमीन के अंदर दफन हो गए। तो जो पेड़ था, वुड जो था, लकड़ी वुड, वो धीरे धीरे कार्बन डिपॉजिट होने लगा। उसमें कार्बन होता है ना, तो कार्बन डिपॉजिट होते होते वो जो था वो कोयले में कन्वर्ट हो गया। तो वो एक टाइप का कोल हो गया, लकड़ी वाला कोल, और दूसरा पत्थर वाला कोल। यानी कि जैसे जैसे हमारे जो आ, आपका जो डेड बॉडीज थे ना, यानी कि जो जानवर के डेड बॉडीज थे, वो भी धीरे धीरे क्या होने लगे, डिकम्पोज होने लगे, उसमें से फैट्स निकलने लगा, क्योंकि बहुत बड़े जानवर थे, उनके पास क्या था शरीर में, उनके फैट्स था। तो फैट्स धीरे धीरे कार्बन डिपॉजिट होके वो भी क्या बन गए, क्रूड ऑयल बन गए, जिसको फॉसिल फ्यूल भी कहते हैं। तो एक तरीके से आप कोयले को भी फॉसिल फ्यूल कह सकते हो। तो इसी प्रकार से ना कोल वगैरह का निर्माण हुआ, कोल का निर्माण हुआ, बहुत सारे फॉसिल फ्यूल जिसको आज के दिन में कच्चा तेल, क्रूड ऑयल बोलते हैं ना, वो निकाल के हम लोग पेट्रोल डीजल निकालते हैं प्यूरिफिकेशन और डिस्टिलेशन करने के बाद। तो ये बहुत ही बड़ा प्रोसेस है अगर देखा जाए तो। तो इसमें ना अगर बात करेंगे कोल जो है ना, हम लोग जानबूझ के माइनिंग करते हैं, और कहीं ना कहीं आप देखोगे इंडिया में भी बहुत बड़े बड़े खदान भी है जहां पे आज भी अंडरग्राउंड में या फिर कहीं पहाड़ों में कोल दफन है, उसको खोद के निकाला जाता है, उसको प्यूरिफिकेशन के लिए भेजा जाता है। एंड बहुत सारे ऐसी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज प्रेजेंट है आज के दिनों में जो कोल्स का सप्लाई करती है अलग अलग जगह पे। और आज भी बहुत सारी जगह ऐसे हैं जहां पे कोयले का इस्तेमाल होता है, जैसे कि नेशनल थर्मल पावर स्टेशन जिसको बोलते हैं हम लोग।
जहाँ पे कोयले का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिसिटी को बनाया जाता है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें आपको देखने मिलेंगी। एंड कोल के अलावा भी ऐसे बहुत सारी चीज होती है, ठीक है, नेचुरल गैस होता है। तो ये सभी चीज हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में दोस्तों। नेचुरल गैस के बारे में पढ़ेंगे, क्रूड ऑयल के बारे में भी आपको मैं थोड़ा सा बड़ा पढ़ा दूंगा, क्रूड ऑयल क्या होता है ये सभी चीज तो आपको पता ही है। साथ ही मैं आपको मैं सी एन जी वगैरह बताऊंगा, ठीक है ना, सी एन जी वगैरह क्या होता है, मिनरल ऑयल्स क्या होते हैं, ये सभी चीज हमारे पार्ट में आ जाते हैं। तो लास्ट ये छोटा सा टॉपिक्स बचे हुए, तो इसको हम क्या करेंगे अगले लेक्चर में करा देंगे, ताकि आपका पूरा का पूरा ये जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो जाए। तो बस दोस्तों आज का लेक्चर फिर यहीं पे मैं स्टॉप करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का हमारा सेशन, छोटा सा सेशन था लेकिन बहुत ही इफेक्टिव था, जिसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हमने आज आपके लिए सिखाई है। तो उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज का लेक्चर अगर आपको जैसा भी लगा है प्लीज अपना हॉनेस्ट रिव्यू दीजिएगा दोस्तों। अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर दो। एंड दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत मेहनत करते हैं दोस्तों आप लोग के लिए रेगुलर बेसिस पे वीडियो बनाने के लिए, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.